Rose tree दो चार
हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं उस जगह की जहाँ हम रहते हैं, यानी कि हमारा घर। जी हाँ, हमारा घर, जहाँ भी हम रहते हैं वो है हमारा घर। भले ही हम अलग अलग जगह पर रहते हैं अलग अलग घरों में रहते हैं, लेकिन कुछ तो सेम यानी कि एक जैसा होगा ना हमारे घरों में। हम्म, एक चीज़ है जो सेम है और मैं आपको दिखाने वाली हूँ। सबसे पहले मैं आपको दिखाती हूँ अपना घर। अपने घर के अलग अलग हिस्से, यानी कि कहाँ पर कौन सा काम होता है, आइए देखते हैं।
ये जो है, ये है पूजा करने की जगह। तो ये मेरे घर का वो हिस्सा है जहाँ पर होती है पूजा। ये जो हिस्सा है यहाँ पर तैयार होते हैं, यानी कि रेडी होते हैं। ये हिस्सा है किताबें रखने की जगह का। ये हिस्सा है खाना पकाने की जगह का, यानी कि जहाँ पकता है खाना। ये हिस्सा है खाना खाने की जगह का, जहाँ पर इस टेबल पर बैठकर हम लोग खाना खाते हैं। ये जो हिस्सा है, ये एक दरवाज़ा तो है शौच जाने का, यानी कि टॉयलेट, और दूसरा जो हिस्सा है वो है नहाने की जगह का। ये जो हिस्सा है हमारे घर का, मेरे घर का, ये है सोने की जगह, यानी कि जहाँ बेड रखा हुआ है, यहाँ पर हम सोते हैं। तो ये थे मेरे घर के अलग-अलग हिस्से।
तो आपने देखा मेरा घर, अब हम देखते हैं छोटू का घर। जी हाँ, छोटू जो कि पहली बार मुंबई गया और वहाँ पर उसने बनाया अपना एक घर। तो आइए उसके घर की ओर नज़र डालते हैं कि उसके घर में कौन-कौन से हिस्से हैं।
तो छोटू की जो कहानी है ये ली गई है आपकी एन सी ई आर टी की पुस्तक आसपास, जो कि है कक्षा तीसरी की आसपास, उसके पाठ पाँच से। तो आइए जानते हैं कहानी किसकी, छोटू की और उसके घर की। तो देखिए, छोटू जो है वो पहली दफ़ा आया है मुंबई अपने घर की और काम की तलाश में, और फिर अचानक हो जाती है बारिश, और देखिए कैसे दुबका सा छोटू एक कोने में बैठा है बारिश से बचने के लिए एक कपड़ा ओढ़कर। पास ही उसे दिखता है एक पाइप जिसमें जाकर छोटू लेट जाता है और बारिश से बच जाता है। आगे क्या होता है, आगे देखो तो छोटू ने वहीं पर अपने कपड़े एक तार पर सुखा दिए, नीचे अपना बिस्तरा लगा दिया। पास में ही एक ड्रम में पानी है और एक डिब्बा है, और बिल्कुल उसी के पास उसने ईंट पर चूल्हा बनाकर आग लगाकर उस पे वो कुछ गरम कर रहा है, शायद वो कुछ पका रहा है। तो किस तरीके से छोटू ने इस पाइप को ही अपना घर बना लिया, आइए देखते हैं आगे क्या होता है।
फिर आता है उसी शहर में, यानी मुंबई में मोनू। तो ये जो बच्चा है, इसका नाम है मोनू। तो मोनू आता है और उसको दूर से खड़ा कौन देख रहा है? ये रहा छोटू। आगे क्या होता है? आगे दोनों दोस्त बन जाते हैं और दोनों एक साथ यहीं रहने लगते हैं। देखो किस तरीके से छोटू और मोनू ने मिलकर अपने इस जो पाइप का जो घर है उनका, उसको कितना खूबसूरत तरीके से उसका इस्तेमाल करा। पास ही में उन, उन्हें टिन डालकर बैठने के लिए जगह बना ली, जिसके नीचे बैठकर वो बना, वो पी रहे हैं चाय और उसी के पास उनका चूल्हा है। अगर हम ध्यान से देखें इस वाली तस्वीर में तो किस तरीके से जैसे आ, किस तरीके से छोटू ने अपने घर को, इस पाइप को अलग अलग हिस्सों में बांट दिया और अलग अलग काम के लिए उनका यूज़ कर रहा है। जैसे कि घर के पास जो है उसने ये ड्रम रख लिया, चूल्हा लगा दिया, घर में पाइप में उसने एक तार बाँध कर कपड़े सुखाने की जगह बना ली, तो वहीं छोटे से हिस्से में उसने अपना बिस्तर लगा लिया। तो किस तरीके से उसने इस पाइप को, अपने इस घर को अलग अलग हिस्सों में बांटा और उस अलग अलग हिस्सों में, उन अलग अलग हिस्सों में हो रहे हैं अलग अलग काम।
तो आपने देखा मेरे घर के हिस्सों को और दूसरी तरफ हमने देखा छोटू के घर के हिस्सों को। भले ही हम दोनों का घर अलग-अलग था, लेकिन जो चीज़ सेम थी वो थी कि हम दोनों के घर जो है वो अलग-अलग हिस्सों में बटे हुए हैं। यानी कि कहीं पे खाना पकता है, कहीं पे कपड़े सूखते हैं, तो कहीं पे पूजा होती है, तो कहीं पे सोते हैं। इसी तरीके से हम सब के घर भले ही अलग-अलग हो, लेकिन हम सबके घर जो हैं वो छोटे-छोटे हिस्सों में बटे होते हैं, जहाँ पर होते हैं अलग-अलग काम। तो आप भी देखना कि आपका जो घर है वो किन-किन हिस्सों में बटा हुआ है और किन हिस्सों में होता है कौन सा काम और आप कौन से हिस्से में सबसे ज़्यादा अपना समय बिताते हैं।